हरि ओम नमो नारायणाय। निरामय ब्रह्म जो पार ब्रह्म नारायण है, पार ब्रह्म ब्रह्म से परे है। ब्रह्म ज्योतिष्मान, भगवान मूर्तिमान और ब्रह्म निरामय निरालंब है। परमात्मा परमात्मा। भगवान के लिए सेवा पूजा, ब्रह्म के लिए योग, जाप, ध्यान, ये सब। और परमात्मा के लिए यज्ञ, वो द्रव्य यज्ञ हो, तप यज्ञ हो, ज्ञान का यज्ञ हो, या मानसिक भी हो। कायिक, वाचिक, मानसिक तीन प्रकार कर्म तो कराया जाता है और तीनों कर्म इस पर अर्पित होना चाहिए। ब्रह्म का प्रचंड तेज से काल निकला और तेज का अंतराल से जब काल निकला, काल से आत्मा। यह गीता ज्ञान कार्यकारी नहीं है। न जायते मृत विपन्न कश्चित बोलो। आत्मा आत्मा परमात्मा का परम मंडल का अग्नि तत्व है। ये अनक्षर से जब काल आया, काल कर्म और स्वभाव में ये सब रहता है। पूजा, सेवा, जाप, यज्ञ सब कुछ, दान।
और कर्म में उल्टी सीधी भी कर्म रहता है, जो मनमानी करते हैं। गुरु, शास्त्र और अपना सोच, ये तीन को लेकर कर्म करना चाहिए। गुरु को लेकर कर्म करो, शास्त्र को लेकर कर्म करो और अपना सोच को लेकर कर्म करो। तब पता चलेगा जो कर्म तुम करते हो, कर्म कर्म है या कर्म नहीं है, विकर्म है या कुकर्म है। जहाँ कुछ नहीं था, कुछ नहीं था, केवल परमात्मा थे, है और और रहेंगे। ब्रह्म है, थे, रहेंगे। जीवात्मा है, थे, रहेंगे। और भगवान का स्वरूप है, थे और रहेंगे। और इनमें विश्वास भी होना चाहिए। पुराण थे, है और रहेंगे। स्मृति जिसको सुनते थे लोग, मीन्स वेद, जिसको निगम कहते हैं, ये ऋषियों का हृदय में था, अभी है और ये भी रहेंगे। माया थे, है और रहेगा। ये नष्टशील नहीं है। भगवान तो कहते हैं माया मम माया दैवी हेषा गुण माया गुणमयी मम माया दुरत्यया मामे भजम प्रपद्यन्ते माया मेताम तरन्ति। प्रभु का जानने से माया से जीवात्मा तर जाते हैं, बेड़ा पार हो जाते हैं। लेकिन माया दुरंत है, दूर आती आया। अब ब्रह्मा से ब्रह्मा निकला। ब्रह्मा भगवान और परमात्मा, ये सूर्य, सूर्य मंडल, सूर्य का धूप, रोशनी और तेज। आलोक, उत्ताप और किरण। आलोक में जो रहते हैं वह ज्ञानी है, ज्ञानवान। भगवान कहते हैं ना, बहु नाम जन्म नाम अंते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति समाहात्मा सुदुर्लभ। वासुदेव सब कुछ है। तब जिस समय वेद नहीं था उस समय कोई मंत्र भी नहीं था, <laughs> दर्शन जब नहीं था, सूत्र भी नहीं था, और पुराण जब नहीं था, पुराण का कोई श्लोक नहीं था, तो ऋषियों ने किस मंत्र से यज्ञ किया? उसी समय एक ही मंत्र था। बड़े बड़े विद्वान ऋषि एक मंत्र को जानते, ओम तद विष्णु परमं पदम सदा पश्यन्ति सूरयः। कोई कोई नारायण सूक्त को जानते हैं, नारायण सूक्त। और उसी समय ओम भी नहीं था, हम्म? ओम शब्द भी नहीं था, क्योंकि ये युक्ताक्षर है, आकार उकार मकार, सनातन शब्द, लौकिक वैदिक सब शब्द नित्य है, सनातन है, लेकिन ये थे कहाँ? पैदा होने से बच्चा तो कहते हैं पा बा दा ए आ, ये सनातन है। ये अक्षर को मिलाकर, ये अक्षर को मिलाकर ओम भी है, क्ष भी है, क्ष कामूर्धन्य से क्ष, त्र तमे रफला रमात्रा, ज्ञ ज वर्ग ज और न ज्ञ। धन्य एक शब्द है, नाजन्य और अक्षरण्य।
तो अक्षर एक क्षरित नहीं है और अक्षर सब सनातन है। इसका आधा भी है और पूरा भी है। पहले ये आ आ, ई ई, उ उ, रु रु, लु, ए, ऐ, ओ, औ, अनुस्वार, विसर्ग, चंद्र बिंदु। इसका बाद कमकम, कबकप, कलकला, कसक्स, ये सब आया। इसका बाद वाकांक, वाखंक, वागंग, न्यचंच, न्यठंठ, न्यदंड, न्यढंड, नदंद, नधंध, नतंत, नथंत, दभदभ, नतंत, नथंथ, वकंक, वघंग, न्यचंच, न्यछंछ, न्यजंज, न्यझंझ, ये सब युक्त अक्षर निकला। और ये सब अक्षर का मूल तत्व है आ और आ, आ और आ। आ पुरुषवाचक है, आ स्त्रीलिंगी है। और आ से अशेष गुण, अशेष रूप, अशेष कर्म का आधार हरि ही है, जिसका जयगान करते हैं श्रीमद् भागवत। व्यास जी का प्रथम लिखा जय नारायण नमस्कृतम ततो जय मुदीरयेत। जय हो जय। जय का मतलब है भागवत। यहाँ भाव है, ज्ञान है, ब्रह्म है, तत्व है। एक सौ श्लोक है। व्यासन जैव शतानि च। इसका बाद व्यास जी जिस समय पुराण वेद पुराण रचना किया, वेद को संकलन किया, विभाग किया, चारों ऋषि को दिया, पुराण को शूद्र मुनि लोमहर्षण को दिया, उसी समय ये सब लिखाई का बात समाधि नारद के परामर्श से समाधि योग में प्रविष्ट होके भगवान श्री नारायण का चरण कमल से ध्यान करके कृष्ण जन्म से पहले उनको पता चला कि कृष्ण ही सब कुछ है।
और कृष्ण शास्त्र भागवत जहाँ भक्ति है। कोई कोई कहते हैं ये भागवत, गोस्वामी तुलसीदास का रामचरितमानस, वाल्मीकि रामायण, ये मंत्र नहीं है पुराण में, ये श्लोक है। सही है भाई, पुराण में तो श्लोक है, लेकिन जिस पुराण में छंद, ऋषि और देवता है, और कैसे पुराण, ओ कैसे मंत्र नहीं हो सकता। अरे मन को जो उद्धार करता है मंत्र है। मन उद्धारक, मन का तारक, जो मनन का योग्य है, इसको यज्ञ क्यों करते भाई आप? वैदिक मंत्र को यज्ञ क्यों कहते हो? यज्ञ तो केवल नारायण का नाम से होता है। तुमने मंत्र बनाया ना, क्लिंग स्लिंग प्लिंग रिंग लगाकर, जोड़ तोड़ वाला विद्या थोड़ी विद्या है। नमो नारायणाय, नमो भगवते वासुदेवाय, विष्णवे नमः, परमात्मने नमः, हरये नमः, तत्कुरुष्व मदर्पणम। और इंद्रियों का देवताओं का नाम में हवन करते हो। इंद्र, सोम, अग्नि वैदिक वाले करते हैं और लौकिक वाले भी करते हैं। शनिश्चराय स्वाहा, चंद सोमाय स्वाहा, भौमाय स्वाहा, मंगलाय स्वाहा, शाक्तिक करते हैं। समरेश्वरी दिव्य स्वाहा, पाटणेश्वरी दिव्य स्वाहा, ज्वालामुखी दिव्य स्वाहा, कामाख्या देवी स्वाहा। और ये मंत्र में फिर लगाते हैं क्लिंग स्लिंग प्लिंग रिंग ऐंग ट्रैंग ह्रुंग ह्रांग, ये सब लगाते हैं। स्वार्थवादी है। वेद जानना जानने के लिए वस्तु है और वेद में ही कर्म है, ये मत समझो। वेद में कर्म है, नीतिवाणी है, वेद में ज्ञान है, अपना सत्ता को ढूंढने के लिए, कर्म करने के लिए परामर्श है। लेकिन यज्ञ करते हैं, यज्ञ में भगवान मिलते नहीं, ये रजगुणी है। पूजा सेवा भी, पूजा करके जब भोगी बन जाते हो तुम, ये पूजा में भी प्रभु जी मिलते नहीं। ध्यान मेडिटेशन, ध्यान में ब्रह्म का ज्योति दर्शन करना इतना छोटी मोटी बात नहीं है, खामख्याली बात नहीं है। मिलता है, यज्ञ में भगवान मिलते हैं।
यज्ञ से मैया द्रौपदी का प्रकट, यज्ञ पुरुष नारायण का प्रकट होते हैं, अग्नि का प्रकट होते हैं। यज्ञ में यज्ञ करते इंद्रजीत निकुंभिला देवी का वहाँ आविर्भाव होना था, यज्ञ भंग तो कर दिया नहीं हनुमान जी ने। तो ये जो है हर कर्म का फल इस पर, कर्म को इस पर अर्पित करना और समाज का सेवा करना, मनुष्य में मनुष्यता रहना चाहिए। लेकिन चतुस्सनक ये मनुष्य थोड़ी है, ऋषिकल्प में है। ब्रह्मा जी का जो मानस पुत्र वशिष्ठ, पुलह पुलस्त्य क्रतु, अंगिरा, मरीचि, अत्रि, इनका साथ नारद, दक्ष, वाल्मीकि, संध्या, उषा, सरस्वती और अहल्या, ये सब अमैथुन सृष्टि है। ये ऋषिकल्प और दिव्य नारियों का कल्प। हाँ, कहाँ है तो इन चर्चाओं के बीच हमने आपको ये बताना चाहता हूं कि बेकार रोड़ी मोल्ला जब ऋषि कल्प में ऋषियों का सृष्टि हुआ, ये ऋषियों ने क्या किया? अरे मंत्र देखने वाला ऋषि नहीं है ये, ये है चतुस्सनक, जो चारों ने सारे संसार में भ्रमण करते हैं और भ्रमण करके करके ब्रह्मा जी को पूछा, पे प्रभु जी आप ही जगत गुरु हो। तो ब्रह्मा बोला, मैं जगत गुरु नहीं हूं, मेरा ऊपर ब्रह्मा है और ब्रह्मा ज्योतिष्मान है। मेरा नाम तो उन्होंने ब्रह्मा दिया ना, मैं वेद को धारण करता हूं। वेद कोई लिखा ही ग्रंथ थे उसी समय नहीं, तो ऋषियों का संपर्क नहीं था वेद में। ऋषिकल्प में जो ऋषि ऋषि निकला, उन्होंने उनका संपर्क वेद में नहीं था। अरे वेद तो पुस्तक ही नहीं था ना। व्यास जी ने रचना किया वेद, वेद क्या थो, थोड़ी बड़ी ग्रंथ है, है? क्या वेद उद्धारक है संसार का? ये मूर्ख प्रचार करते हैं कि वेद का यज्ञ करो।
अरे त्रेता युग में यज्ञ किया विश्वामित्र ने, विश्वामित्र क्षत्रिय है, उनका साम दाम दंड भेद नीति है, जिनका भेद है उनका पास वेद है, वेद में एकत्व नहीं है। लेकिन पुराण रामायण, रामायण में एकत्व है, कर्म का शिक्षा देता है रामायण। क्या करना क्या नहीं करना, मर्यादा का पालन करो। राम जी को कहते हैं मर्यादा पुरुष है। राम जी मर्यादा पुरुष होकर पैदा हुआ था क्या? तुमने डिग्री दिया प्रभु को। प्रभु राम तो राम है, राम बोलने से काफी है। कृष्ण को कहते हैं जोगेश्वर, जोगीराज कहते हैं। कृष्ण कहाँ पद्मासन किया या हठ योग किया? गुरु भवन गए रघुराई, अल्प दिन सब विद्या पढ़ाई। जो भगवान कम समय में हर कुछ विद्या जानते हैं, वो कैसे मनुष्य हो सकते? पूतना का प्राण शोषण करने वाला भगवान जो अपना एतड़ी में सूतिका गृह में एक राक्षस को वध किया बाल समय, वो साधारण मनुष्य है क्या? भगवान को मनुष्य मानते ही और मंत्र पढ़ते हम्म जज्जे न जज्जान जनयंती देवा, फिर ओम लगाते। ओम का मतलब क्या है? अरे परमात्मा तो टट्टी उल्टी करने से, उनका पेशाब से, टट्टी से निकलता है ओम। ओम क्या थोड़ी बड़ी चीज है, है? आकार उकार मकार, ये अक्षर तीन है, एक काला, एक पीला, एक नीला, तीन को तुम सफेद बोलोगे? कितना मूर्खता है तुम्हारा। ओम मत बोलो भाई, हरि ही ओम बोलो, या हरि ओम तत्सत बोलो, हरि ओम नमो नारायण बोलो। हरि पहला है, ओम थोड़ी पहला है। लोग को भ्रमित कराते हैं उन्होंने। जनेऊ पहनने से ब्राह्मण बनते हैं लोग। <laughs> अरे जो ब्राह्मण है, ब्रह्मा का बेटा ही ब्राह्मण है और उनका जनेऊ से अधिकार है। यज्ञ नहीं ब्रह्म सूत्र, ब्रह्म का चिंतन करने के लिए यज्ञ कराया जाता है। ये वैज्ञानिक प्रक्रिया है। यज्ञ में देवता संतुष्ट होते हैं और यज्ञ से वायुमंडल शुद्ध होता है और यज्ञ होता है। भगवान ने गीता ने बताया, हम्म? अन्नाद भवन्ति भूतानि पर्जन्यात् जन्य संभव, यज्ञ भवन्ति पर्जन्य यज्ञ कर्म समुद्भव। गीता में मंत्र थोड़ी है। अरे सब शास्त्र में मंत्र है, वेद में केवल मंत्र नहीं है। और हर शास्त्र, हर धार्मिक शास्त्र का यज्ञ करना चाहिए। मूर्ख कहते हैं वेद में यज्ञ होता है। क्या जानते हो?
वेद का मतलब तो ये नहीं है, अग्नि मीढ़े पुरोहित मिंद्रम जज्जे न जज्जान जनयंती देवा। ये लिखाई को पढ़ देने से वेद हो जाता है क्या? ये लेखाई पढ़ के बेशरम काम नहीं करते मूर्ख, हैं? ब्राह्मण को ब्राह्मण नहीं मानते, गोमाता को गोमाता नहीं मानते, अपना मन में वो ब्राह्मण बनते हैं, हैं? कहते हैं ब्राह्मण हमारा साथ नहीं टिकाऊ कर सके, हम बड़े ज्ञानी हूं। ऐसे मूर्ख पाखंड जो पाठ को खंडन करता है, शूद्र हो या वैश्य हो या क्षत्रिय हो, बनिया हो, ये साले नर्कगामी हो गए। ये मूढ़ प्राणी है, देश को भ्रमित करता है। ब्राह्मण ब्राह्मण है। चार लाख चौरासी जोर से जन्म ग्रहण कर करके फिर गोमाता का गर्भ में एक हजार बार जन्म होते, इसका बाद ब्राह्मण का गर्भ में पैदा होते। ब्राह्मण भूसुर है, मर्त्य का देवता है। ये ब्राह्मण को नहीं मानते, कहते ब्राह्मण हमको नहीं सके, हम ज्यादा मंत्र जानता हूं, हम मंत्र वेत्ता हूं। अरे रट के तोता का समान वेद का मंत्र हो जाता है क्या? ऋषि मंत्र को देखते और वही मंत्र को प्रयोग करके लोगों का दुख दूर करते। वो मंत्र जब लिखाई में आ जाए, कपड़े में लिखा हुआ ओम भूर्भुवः स्वः तस्य पितर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो प्रचोदयात्, जो ब्राह्मण देवता घर में जाप करते वही मंत्र को तुम कापी कलम में लिखते और आंचला में, चादर में, धोती में लिखते, वो मंत्र कैसे काम देगा? तेली कुम्हार वो तंती जो भूलिया कहते हैं, कुलसा, अरे तुम तुम्हारे जात का काम करो भाई, जिस जात में तुम जिस कुल में पैदा हो वही काम करो। वेद पढ़ाई करते हो, भेद निकालते हो, ब्राह्मण तुमको नहीं सकते, ब्राह्मण निंदा करके नरकगामी होना चाहते हो। भगवान कहते हैं मैं ब्राह्मण वत्सल हूं। कृष्ण भगवान कहते हैं, राम भगवान कहते हैं, ब्राह्मण का कृपा से मेरा नाम विष्णु है, ब्राह्मण का कृपा से मेरा भार्या लक्ष्मी है, ब्राह्मण के कृपा से मेरा नाम विष्णु है। और तुम ब्राह्मण निंदा करते हो, गोमाता का सेवा करते नहीं, दिन दरिद्र को खिलाते पिलाते नहीं, अपना पेट पाल तो पेट पालन के लिए व्यापार करते हो। ये कैसा यज्ञ है? ये कैसा पूजा है? भगवान का पूजा को निंदा करते हो। जहां मूरत नहीं हो है वहां सूरत नहीं। जितना भी वेद का मंत्र पढ़ो, जब कृष्ण भगवान या राम भगवान या शंकर भगवान का कोई मूर्ति नहीं तो विश्वास कैसे आएगा? अरे भगवान का जब मूर्ति नहीं, तुम तो एक मूर्ति हो ना। तुम्हारा शरीर है, आंख है, कान है, मुख है, नाक है, और प्रभु का, प्रभु को तुम ज्योति स्वरूप मानते हो।
ज्योति स्वरूप मानने के लिए मना नहीं है, परमात्मा सर्वव्यापी है। जिनको तुम निंदा करते हो उनका पास परमात्मा नहीं है क्या? अरे ब्राह्मण ब्राह्मण नहीं है, गोमाता एक गोमाता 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 माता नहीं है, गाय को हलाल करो खा जाओ, हैं? शराब क्यों बने हैं? शराब पीने के लिए, हैं? यद्यपि वेद और विधान मांस भक्षण मद्यपान, वेद में मांस भक्षण और मद्यपान भी है, लेकिन ज्ञानी ये काम करते नहीं, विचार पूर्वक काम करते। वेद त्रिगुण जड़ित है, त्रैगुण्या विषया वेदा निष्ठगुण्य भवार्जुन, तीनों गुण से वेद है और निर्गुण बनो। वैदिक संसार अकार उकार मकार, वेद का मूल मंत्र ओम है। तो सृष्टि स्थिति प्रलय इनमें रहकर परमात्मा का ध्यान करो, अपना आत्मा का को इसी शरीर से छोड़ाने से नित्य शरीरधारी भगवान कृष्ण या राम या जगन्नाथ जी का, बद्रीनाथ जी का, द्वारकानाथ जी का ध्यान करो। मूर्ति ध्यान करने से ज्योति निकलेगा और ज्योति से फिर अब सहस्त्रार चक्र ब्रह्मरंध्र को भेद करके कुंडलिनी जागृत करके सहस्त्रार चक्र में अपना प्राण को रख के शरीर छोड़ोगे और प्रभु को प्राप्त होगे। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म। ओम का इति होने से एक अक्षर ब्रह्म सृष्टि होता है। ओम तत्सत इति निर्देश्य, ओम को कहा जाता है तत्सत, वही सत है, ओम सत नहीं है। सत्य प्रतीत होता है ओम में, सत्य प्रतीत होता है मिट्टी में, सत्य प्रतीत होता है हवा में, जल में, लेकिन सत्य कोई देखने का वस्तु नहीं है। सत्य को जो देखते हैं सत्य में प्रेम हो जाता है। महाराज जनक ऋषि विश्वामित्र को बोले, इस श्यामल गौर शरीर वाला दो राजकुमार ये कौन है, कहां से आए? मैं विदेह हूं, शरीर में मेरा मोह नहीं है, घर परिवार का छोड़ो, शरीर में मेरा मोह नहीं। कौन है? इसको देखकर मेरा लालच बढ़ जाते हैं, नेह बढ़ जाते हैं। क्यों? वो परमात्मावादी है, परमात्मा शून्य वाला, शून्यवासी है, निर, निर्विकार निर्विकल्प निरंजन, वही प्रकट होते हैं भक्त के लिए, भक्त के दुख भक्त के पार करने से, बेड़ा पार करने से, और भक्त उनका लीला गुण चरित्र गान करे करते और जोगी इनको ध्यान करते। अरे मार्ग सब समान है, लेकिन कोई भी किसी का मार्ग का निंदा ना करो, अपना व्यवसाय व्यापार चलाने के लिए धर्म का प्रचार ना करो। भगवान को ज्योतिष स्वरूप में देखो, अंतर में, सारे संसार में देखो, और इतना ब्रह्म भगवान सीमित है ये ना कहो। हम्म? सुत मुनि कहते हैं जथाधीतम जथामति प्रभु का चरित्र में वर्णन करो, लेकिन इतना मैं भागवत नहीं। भगवान का बारे जो कुछ है सब भागवत है, और भगवान का भक्त ही भागवत है। भगवान भगवत है। भगवत ज्ञान भक्ति ये दोनों से भक्ति कर्म का प्रतीक है। भक्ति में तुम यज्ञ करो, कोई मतलब नहीं, लेकिन कुलाचार धर्म को लेकर आपका जिन्स में जो है, मैं नहीं कहते किसको निंदा नहीं करना चाहिए, वो ब्राह्मण है, भंगी है, मोची है, पठान है या ईसाई है, अरे सब मनुष्य है, लेकिन अपना अपना कर्म करो भाई, कुलाचार कर्म करो। और कुल धर्म को त्याग करके जो कर्म करता है उनको नरकगामी होना पड़ता है, पड़ेगा। और भगवान का भक्ति करो, यज्ञ करना, यज्ञ कराना, वेद पढ़ना, पुराण वेद उपनिषद पढ़ना और पढ़ाना, ये ब्राह्मण का काम है। दान देना और दान लेना। क्षत्रिय साम दाम दंड भेद चार नीति, वैश्य कृषि गोरक्षा वाणिज्य, शूद्र सबका सेवा करना और सबका जीवन में चारों वर्ण का जीवन में सरलता रहना, गर्व नहीं रहना, अहंकार नहीं रहना, अपना कुलाचार कर्म करके मूलाचार जीवात्मा का जो जो, जो मूल है वही प्रभु का स्मरण करो। अभी कितना मंत्र निकला, कितना दीक्षा, बहु शाखा हेनंतश्च, ये सब भ्रमित करने वाला है। अरे वासुदेव सर्वमिति, भगवान कृष्ण का पूजा करो, ध्यान करो, जाप करो और कृष्ण का ही यज्ञ करो, वो ब्रह्म है। मंत्र यज्ञ अमंत्र यज्ञ दो प्रकार यज्ञ है। मंत्र यज्ञ वाला का मन में घमंडी रहता है और जो मंत्र को भक्ति का साथ पाठ करता है उनका घमंडी रहता नहीं। ईदंग नमः कह देते हैं और कहते हैं हम सदाचारी हूं और सब अनाचारी है, ऐसे भेद रहता है। वेदवादियों का मन में घमंड रहता है, लेकिन पुराण वाले प्रभु का लीला चरित्र को सुनकर अंतर में प्रेम, विश्वास, भक्ति और श्रद्धा आता है। पुराण सबसे ऊंचा है और सब पुराण से ऊंचा है श्रीमद् भागवत, भगवान का जो लीला चरित्र है। मैं तो बार बार कहते, मनुष्य को पहले मनुष्यता, इसका बाद मुमुक्षुता, मुक्ति का आशा, इसका बाद भक्ति, भगवान का भजन, स्मरण, कीर्तन, वंदन और हर समय हरि का चिंतन। केवल भागवत, केवल भागवत, केवल भागवत। सारे संसार भागवतमय है। भाव से, ज्ञान से, ब्रह्म से, तत्व से मिल जाओ और सारे जग का सेवा करो।
जो जो कुछ करता है अच्छा ही करता है, किसका बुराई मत देखो। और मैं जितना जानता हूँ उतना ही है, ऐसे मत समझो। तुम जितना जानते हो इसका परे है ज्ञान। कर्म करते चलो, काम करते चलो, नाम जपते चलो, राम राम बोलो, जय सिया राम, जय सीता, जय सिया राम, जय राधे श्याम, नमो नारायण, हरि ओम तत्सत। ओम परमात्मने नमः, हरि ओम परमात्मने नमः, हरि ओम नमो नारायणाय नमः, नमो नारायण नमो नारायण नमो नारायण, पार्वती पतये, हर हर महादेव शंभो। वसुधैव कुटुंबकम, मन में सारे पृथ्वी का एक परिवार समझो। और हम हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, जैन, जितना भी है बुद्धिस्ट, सब परिवार का एक मेंबर है, ऐसे समझो, एक एक मेंबर है। और मनुष्य में मनुष्यता लाओ, दया, कृपा, करुणा, सेवा, भक्ति भाव, नम्रता, घमंडी मत करो, धर्म में जिहादी मत फैलाओ, हिंसा ना करो, हिंसा धर्म नहीं है। धरती क्षमा दम अस्तेय शौच इंद्रिय निग्रह धीर विद्या सत्य मुखधम दशकम धर्म लक्षण जो मनु महर्षि ने लिखा, दस लक्षण धर्म का, ये सबको पालन करना चाहिए। धरती धैर्य, क्षमा, क्षमा करना कोई कुछ गलती करने से, दमो इंद्रियों का दमन करना, अस्तेय पराया धन चोरी नहीं करना, शौच बाहर और भीतर साफ रखना, निर्मल, इंद्रिय निग्रह इंद्र को अपना काबू में रखना, व्यवहार करो, सदाचार में लगाओ, बुराई काम में मत लगाओ। धी उत्तम बुद्धि, विद्या जो विद्या में आत्मा मुक्ति प्राप्त होता है, सत्यम सत्य वही परमात्मा है। भागवत में है, तीनों जगह मूल सत्य है। बहुत जगह में पहले तो सत्यम परम धीमहि, अंत में सत्यम परम धीमहि। और भागवत सत्य है, कृष्ण सत्य है और सब झूठ है। राम का भजन करो, चैतन्य प्रभु का नाम से कीर्तन करो, राम भजन करके झूठ मत बोलो, सत सच कहो। और जो यज्ञ करते हैं संजोग करो, बीजोग मत कराओ, जोगाजोग कराओ, सबसे प्यार से सबसे संबंध रखो और भेद न रखो। हम वैदिक हूँ, हम अलग महिमावादी हूँ, हम वैष्णव हूँ, हम सन्यासी हूँ। अरे तुम जो कुछ हो तुम्हारे स्वाभिमान रखो भाई, लेकिन पराया का निंदा न करो।
धर्म का पालन जो करता है और धार्मिक है। भागवत का जो पालन करता है वो भागवती है। रामायण का जो पालन करता है वो रामायणी है। गीता का जो पालन करते हैं वो ज्ञानी है। वेद का जो पालन करता है और वैदिक है। निष्ठा का जो पालन करता है वो नैष्ठिक है। ईसा मसीह वही ईस बोल के जो समझ समझते हैं वो ईसा ईसाई है। और पठान जो अच्छा पाठ पढ़ते हैं वो पठान है। और इस्लाम इस आलम जो प्रभु का आवाहन करते हैं, प्रभु का स्मरण करते हैं, वो इस्लाम है, प्रभु का आश्रित जो है। अरे सब धर्म एक ही भाई, मनुष्य का मनुष्य धर्म होना चाहिए, भेद नहीं रहना। पराया अपना मत करो, अपना धर्म में चलो, दूसरा धर्म का चुगली ना करो, निंदा ना करो, हिंसा ना फैलाओ। अपना धर्म में रहकर प्रभु का भजन करो, हाथ में करो काम और मुख में बोलो राम। कोई ईसाई तो राम नहीं कहते, हिंदू ईसा मसीह नहीं कहते, और मुस्लिम कृष्ण या राम नहीं कहते। अरे तुम जिस पंथ में रहो वही पंथ को तुम मानो, लेकिन दूसरा पंथ को सम्मान भी दो, क्योंकि जितना ही पंथ है वही प्रभु को पाने के लिए। और मूढ़ता मत रखो, घमंडी मत रखो, सरलता रखो, दृढ़ता रखो और सरलता सहज अवस्था में प्रभु मिलते हैं। सादा जीवन उच्च विचार। आज का वाणी इतना। प्रभु सबका मंगल करें। जय जगन्नाथ, जय सोमनाथ, जय द्वारकानाथ, जय रामनाथ, श्याम सुंदर बांके बिहारी भगवान की जय। नमो नारायण।